जेसेंडरा आर्डर्न एक महिला का नाम है जो की न्यूजिलेंड की प्राइम मिनिस्टर है और एक बार फिर से ये चुनाव जीत गई है इसी संबंद में इस एडिटोरियल में हम चर्चा करने वाले हैं जेसेंडरा आर्डर्न की जीत है ये जीत उमीद की जीत है आगे देखते हैं इंक्लूसिव पॉलिटिक्स एंड डिसाइसिव गवर्नेंस इंक्लूसिव पॉलिटिक्स का मतलब होता है समावेशी राजनीती समावेशी राजनीती का मतलब होता है कि हर तबके के लोगों को राजनीती में शामिल करना उसे बोला जाता है inclusive politics यानि गरीब, अमीर, छोटे, बड़े हर तरह के लोगों को जो है साथ लेके चलना उन्हें कहा जाता है इस तरह की राजनीती को कहा जाता है inclusive politics and decisive governance निरनायक सरकार निरनायक शाषन करने की जो पावर होती ना किसी भी सरकार की decisive governance का मतलब होता है निरनायक शाषन की जो फैसला ले लिया so ले लिया one another term for ardor in New Zealand तो इन चलतों, इन मुद्दों के चलते यह दो कारण रहे मुख्य decisive का मतलब होता है निरनायक और governance का मतलब है शाषन की एक तरीके साब यह कह सकते हो कि Jacinda Ardern जो है उनमें शाषन करने की जो ability है ability एक decision power जो होता है decision making leader होता है वेसी quality है उनमें तो यह दो कारण रहे कौन-कौन से inclusive politics और decisive governance की प्राइम मिनिस्टर बनी रहेंगी another term for Ardern in New Zealand की पहले तो थी ही यह न्यूजिलेंड की प्राइम मिनिस्टर बन गई है तो दूसरी अवधिक के लिए Jacinda Ardern न्यूजिलेंड की प्राइम मिनिस्टर बन गई है और वे बनी हैं खास करके inclusive politics और decisive गवर्नेंस के चलते Jacinda Ardern वाज एक्सपेक्टड बही ऐसी उम्मीद थी to win Saturday's parliamentary election in New Zealand की बही यह जो शनिवार को संसद्य चुनाव न्यूजिलेंड में हुए है न तो ऐसी उम्मीद थी की जैसिंडा Ardern जो है वे चुनाव को जीतेंगी क्यों जीतेंगी? given देखते हुए इस बात को ध्यान रखते हुए that almost all opinion polls कि बही जो opinion polls होते है opinion polls का मतलब क्या होता है opinion polls का मतलब होता है कि यह जो survey conduct किये जाते है कि बही चुनाव हो गये कि देश में जो जो चुनाव हो रहे हैं इन चुनाओं में किसके जीतने की उम्मीद है, किसके हारने की उम्मीद है, इन्हें कहा जाता है, opinion polls है, ना, कि ये जो विचार होते हैं, तो opinion polls का यही कहना था, कि जैसें डार्डन जो है, वे चुनाओं जीतेंगें, given, इस बात को ध्यान में रखते हुए, almost all, कि लगबग सारे opinion polls का यही कहना था, had predicted, predict का मतलब होता है, भविश्वानी करना, कि सारे की सारे opinion polls ने इस बात की भविश्वानी की थी, हैना, कि जो है, जैसें डार्डन जीतेंगे, this for the 40 year old global liberal icon, 40 साल की है यह, और वैश्विक, icon, icon का मतलब क्या होता है, icon का मतलब होता है, एक तरीके से, एक vicious नमूना, ग्लोबल लिबरल, कि भई, एक तरीके से, इनकी जो image है, यहाँ icon से मतलब समझ सकते हो, कि भई, इनकी जो image है, वह एक वैश्विक उदारवादी नेता की है, आगे देखते हैं, नॉटेड और जैसिंडा अल्डन जो है, इन्हें जाना जाता है, नॉटेड का मतलब है, जाना जाता है, किस बात के लिए, for our inclusive politics, अपनी समावेशी राजनीती के लिए, and tough handling of the coronavirus pandemic, और इन्होंने क्या किया, यह जो coronavirus था न, इसको बहुती मजबूत तरीके से handle किया है, tough handling का मतलब है, कि जो coronavirus हा, उससे निपटने में, इन्होंने बहुती बहतरीन आप कह सकते हो, अपने निर्णे इन्होंने लिए, बहुती बहतरीन निर्णे लिए, tough handling of the coronavirus pandemic, pandemic के नहीं वेश्विक में हमारी, तो इन दो चीजों के लिए इने खास कर जाना जाता है, कि coronavirus से इन्होंने निजिलेंड को बहुती बहतरीन तरीके से बचाया, और समावेशी राजनीती की ये पक्षकार है, but it was the margin, margin का मतलब है यहां पर अंतर, of the victory, लेकिन Jacinda Ardern को जो जीत हासिल हुई है, margin, margin का मतलब है कि वो अंतर, जिस अंतर से यह जीती न, वो अंतर काफी चौकाने वाला था, it was the margin of the victory that surprised many, जिसने काफी लोगों को आश्चेरे में डाल दिया, जिस अंतर से जीती, यानि कि बड़े ही विशाल अंतर से जीती है, her center-left Labour Party, इनकी पार्टी का नाम है Labour Party, Jacinda Ardern की पार्टी का नाम है Labour Party, इन्होंने, इनको कितने प्रतिशत वोट मिले, 49.1 प्रतिशत इनकी पार्टी को वोट मिले, of the popular vote है न, total vote की इतने वोट हिने मिले, and is projected, और अब ऐसी उम्मीद है, इसा आकलन किया जा रहा है, project का मतलब है, कि वो यसी उम्मीद की जा रही है, इसा आकलन किया जा रहा है, to take 64 seats in the 120 member parliament, की New Zealand की 120 सदश्य संसद, जो है उसमें से 64 seat Labour Party के पास रहेंगी, यानि कि Jacinda Ardern की पार्टी के पास 64 seat रहेंगी 120 में से, this is Labour's greatest victory, अब यह जो Jacinda Ardern की जो पार्टी है ना Labour Party है, यह Labour Party की बहुत ही बड़ी जीत है, greatest victory मतलब बहुत ही बड़ी जीत है, in almost 50 years, पिछले 50 सालों की अगर हम बात करें, तो पिछले 50 सालों में, पहली बार Labour Party को इतनी बड़ी जीत हासिल हुई है, और बिगेस्ट विक्ट्री अफ एनी पार्टी सिंस दे नेशन अडॉप्टेड अप्रपोर्चनल रिप्रेजेंटेशन वोटिंग सिस्टम, in 1996, विच गिवस असेम्ली सीट्स तो एनी पार्टी विनिंग मोर देन 5% वोट्टी, यह देखो, यह पूरी एक लाइन है, इसका मतलब समझते हैं, कि ठीक है, एक बात तो हमें आई समझ में, इस इस लेवर्स ग्रेटेश्ट विक्ट्री इन अल्मोस्ट फिप्टि यर्स, कि वही पिछले 50 सालों में लेवर पार्टी की सबसे बड़ी जीत है, और biggest victory of any party, और New Zealand में जितनी भी पार्टी हैं, उन पार्टी में से, किसी भी पार्टी की सबसे बड़ी जीत है, कबसे, since the nation adopted, adopt का मतलब होता है, अपनाना, कि जब से New Zealand ने अपनाया, क्या अपनाया? A proportional representation, एक आनुपातिक प्रतिनिधित्व, voting system, बड़ी एक तरेके का इन्होंने क्या, एक voting system अपनाया है, कब उन्नीस सो चिन्वे में, उन्नीस सो चिन्वे में, New Zealand ने एक proportional का मतलता है, आनुपातिक, representation यानि प्रतिनिधित्व, आनुपातिक रूप से प्रतिनिधित्व का voting system जो इन्होंने अपनाया है, इसके तहट क्या होता है, विच गिवस असेंबली सीट्स टू एनी पारिटी, कि भई, जो न्यूजिलेंड की असेंबली है, जो न्यूजिलेंड की पार्लियमेंट है, उस पार्लियमेंट में, किसी भी पारिटी को सीट मिल सकती है, कब विनिंग मोर देन 5% वोट, जो कि Jassinda Ardern की पार्टी ने वर्तमान चिनाओ में हासिल की है, दा ओपोजिशन सेंटर राइट नेशनल पार्टी, कि भई, जो अपोजिशन की पार्टी है ना, सेंटर राइट नेशनल पार्टी, इसने कितने पृतिशन वोट जीते, 26.8 प्रतिशन, देखो भई जेसिंड आर्डन की पार्टी ने जीते 49% और विपक्ष ने कितने जीते सिर्फ 26% of the vote, total vote के and is projected और ऐसी उम्मीद है to take 35 seats की जो विपक्ष ना उसके पास 35 seat रहेंगी down from the 56 seats it won in the previous election देखो ये जो विपक्ष की पार्टी है जिसका नाम है national party इसने पिछले चुनावों में 56 seat जीती ती अब 56 seat से घटके डाउन लिखावा न यानि कि 56 seat से घटके अब वर्तमान चुनावों में जो है national party के पास सिर्फ 35 seat रही है it won यानि कि ये जो national party ने जीते थी 56 seat कब previous election में पहले जो चुना हुए थे उन चुनावों में miss arden who came to power in 2016 miss jacinda arden के लिए कहा जा रहा है क्या कहा जा रहा है who came to power in 2017 जो की 2017 में पहली बार जो है power में आई पहली बार जो है चुनावों में जीती और prime minister बनी by forming a coalition और ये prime minister किस तरह से बनी इन्होंने क्या किया 2017 में जब इन्होंने चुनावों जीता तो इन्होंने गठबंदन निर्मित किया forming यानि निर्मित करते हुए क्या coalition यानि गठबंदन with the greens ये greens जो लिखावा नहीं यहापे green party का नाम है यहापे न्यूजिलेंड वे faced unprecedented challenges in her first term देखो unprecedented का मतलब होता है अभूत पूर्व जो पहले न हुआ हो तो इन्हों जब यह पहली बार जो है एक तरीके से प्रदान मंत्री बनी तो इन्होंने अभूत पूर्व चुनोतियों का सामना किया यानि कि एसी चुनोतियों का इन्हें सामना करना पड़ा जो कि कभी नहीं देखी कही है ना इन हर first term, first term का मतलब है पहली अवधी कि faced unprecedented challenges in her first term कि भई जो उनकी एक परीके से आप कह सकते हो कि जैसिंड आर्डन ने ये जो पहला चुनाव लड़ा है ना पहले चुनाव में जो जीत इन्होंने दर्ज की उस जीत के दौरान इन्हें जो है अ covid-19 outbreak देखो ये तीन मुख्य बाते हैं देखो क्या हुआ कि एक तो हमें क्या देखने को मिला कि आतंकवादी हमला हुआ कि न्यूजिलेंड में एक चर्च है उस चर्च पे आतंकवादी हमला देखने को मिला जिसमें कई लोगों की जान चले गई है ये बहुत ही बड़ी त आइलेंड पे ज्वाला मुकी के फटने की एक और घटना हमें देखने को मिली और तीसरी घटना वो थी covid-19 का प्रकोप आउट ब्रेक का मत होता है प्रकोप covid-19 का फेलना ये तीन बड़ी बड़ी चुनोतियां थी जिनसे मिस जैसिंडा आर्डन को निपटना पड़ा she herself had turned the polls into a defecto referendum she herself उन्होंने swim क्या किया कि ये जो चुनाओ थे पोल्स का मतलब है यहाँ पर चुनाओ इन्होंने चुनाओ को मोड़ दिया into a defecto referendum डीफेक्टो का मतलब होता है कि जो actually है न वास्ताव में रेफेरेंडम का मतलब होता है जन्मत कि मिस जैसिंडा आर्डन ने जन्मत को अपनी तरफ मोड दिया वास्ताव में अपनी तरफ मोड दिया देखो एक बात ध्यान रखना है पूरे विश्व में नेूस जिलेंड ने कोरोना वाइिरस को बहुत ही बहतरी तरीके से हैंडल किया है सबसे कम म्रत्यू कोरोना वाईडिस के चलते न्यूजिलेंड में हमें देखने को मिली तो इन्होंने च्षुनाओ को कहा जैसिन डार्डन ने चुनाव को कहा COVID election COVID election कहके उन्होंने क्या किया चुनावों को अपनी और मोड दिया है ना एक तरीके से इसको ही मुद्दा बना लिया उन्होंने COVID election है ना यानि कि इसको ये बात कही उन्होंने आगे देखते हैं New Zealand अब न्यूजिलेंड के बारे में देखो additional जानकरी दी जारी है कॉमा लगा के है ना यहां से यहां था क्या बताया जा रहा है home to over 5 million New Zealand जहां पर की 5 million से ज़्यादा लोग रहते हैं यानि कि लगबग 50 लाख लोग recorded just 25 pandemic देखो कितनी आश्चरी की बात है न्यूजिलेंड में coronavirus के चलते हैं सिर्फ 25 मोतें दर्ज की गई है record का मतलब है दर्ज करना 25 pandemic death है ना कि pandemic है नहीं वैश्विक महा मारी है ना coronavirus coronavirus के चलते हैं न्यूजिलेंड में सिर्फ 25 मोतें हमें देखने को मिली one of the lowest fatality rates in the world fatality rate का मतलब क्या होता है ने देशों में हैं जहां coronavirus के चलते मृत्यूदर बहुत ही कम रही है it has eliminated community transmission किया किया न्यूजिलेंड ने it has eliminate eliminate का मतलत होता है completely समाप्त कर देना किसी चीज को खत्म कर देना community transmission community transmission का मतलब होता है कि जब एक समाज के इस्तर पे सामुई की इस्तर पे जब कोई बीमारी फैल जाती है transmission यानी संक्रमन फैलना संचरन और community transmission यानी सामुदाई की इस्तर पर जो है चीजों का फैलना है तो क्या किया न्यूजिलेंड ने community transmission को जो है रोक दिया by imposing लगाते हुए strict lockdown से न कठोर lockdown को लागू करते हुए न्यूजिलेंड ने coronavirus के community transmission को रोक दिया and brought back brought back का मतलब है वापस लाना relative normalcy before the election और जो है एक तरीके से normalcy का मतलब क्या होता है normal condition की coronavirus के पहले जैसे हालात है करीब करीब वेसे ही हालात न्यूजिलेंड में निर्मित कर दिये गए जैसिंडा आर्डन के द्वारा है न चुलाओं के पहले before the election तो यह है तो यह एक काम जो है बहुत ही खतरनाक किया गया न्यूजिलेंड के द्वारा या फिर जैसिंडा आर्डन की सरकार के द्वारा क्या किया गया कि बहुत ही कठोर lockdown लगाया गया और कठोर lockdown के माध्यम से community transmission को रोका गया के और नॉर्मल कंडिशन चुनाओ से पहले लाने की कोशिश की गई है लगब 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 रिलेटिव का मतलब हता है तुलनात्मक रूप से कि आप यह तो नहीं किया सकते कि बिलकुल नॉर्मल कंडिशन हो गई लेकिन फिर भी काफी हद तक नॉर्मल कंडिशन को वापस लाया गया चुनाव के पहले. What makes Mr. Arden's victory significant? वह क्या चीज है? जो Mr. Jacinda Arden की जीत को जो है, बहुती महत्वपूर्ण बनाती है, वो ये है, is that. ध्यान से देखना. What makes Mr. Arden's victory significant? कि Mr. Arden की victory को जो बात significant बनाती, वो क्या है? वो है, is that her brand of politics. कि उनकी जो राजनिती है, वो अपने आप में एक brand है. क्या है उनकी राजनिती है? उनकी राजनिती के आप हम देखते हैं, कि उनकी राजनिती के जो main points क्या है? socially liberal, सामाजिक रूप से उदार होना. एक तो ये जो है ना, किसी भी बात को लेके कटर नहीं है, सामाजिक रूप से उदार हैं ये. दूसरी बात, economically inclusive, आर्थिक रूप से inclusive. ऐसा नहीं है, कि बहीं ये ऐसा नहीं के सकते आप, कि इनकी जो party है, मिस आर्डन की जो party, आप ऐसा नहीं के सकते, कि ये businessmen वालों की party है, या फिर ये जो है फला जाती की party है, आर्थिक रूप से सभी को साथ में लेके चलने वाली सरकार है, जैसेंड आर्डन की सरकार, and politically democratic, और ये भी नहीं के सकते आप, कि किसी प्रकार की तानाशाई सरकार है, नहीं, राजनितिक रूप से बहुत ही ज़्यादा लोकतांत्रिक सरकार है, तो ये आप कह सकते हो, कि इनकी राजनिति की जो main points है वो है, कि ये सामाजीक रूप से उदार है, आर्थिक रूप से समावेशी हैं, और राजनितिक रूप से लोकतांत्रिक हैं, ये इनकी राजनिति के brand है, तो इस तरह की जो politics इन्हों ने अपनाई, इस तरह की politics जो miss Jacinda Ardern ने अपनाई, उस politics ने क्या किया, has bucked the trend, bucked the trend का मत्तव होता है, trend को उलट देना, बिल्कुल रुख मोड देना, कि अब तक न्यूजिलेंड में जो राजनिति चलिया रही थी, कि जो चलन राजनिति का हमें न्यूजिलेंड में अब तक देखने को मिला था, उस चलन को ही मोड के रख दिया, किसने, miss Jacinda Ardern है, has bucked the trend का मत्तव होता है, चलन को बदल देना, रुख को बदल देना, of conservatives, conservative का मत्तव होता है, परंपरागत, रूडिवादी, यानि कि अब तक जो परंपरागत, जो राजनिति चल रही थी ना, न्यूजिलेंड में, उस राजनिति को, miss Jacinda Ardern ने बदल दिया, and the anti-immigrant, anti-minority, far-right parties, देखो, न्यूजिलेंड में अब तक कौन किस्तर की राजनिति चल रही थी, anti-immigrant, कि जो प्रवासी लोग आते हैं, immigrant मतलब प्रवासी, कि जो प्रवासी लोग न्यूजिलेंड में, दूसरी country से आते हैं, उनको भगाने की राजनिति, उनके खिलाफ राजनिति की जाती थी, anti-minority, कि भई, न्यूजिलेंड में, जो लोग अल्प संक्यक हैं, उनके खिलाफ राजनितिक पार्टियां जो है, अपने कदम उठाया करती थी, far-right parties, far-right का मतलब क्या है, far-right का मतलब होता है, एकदम अतिवादी रवईया अपनाना, far-right का मतलब होता है, बिल्कुल एक्स्ट्रीम रवईया अपनाना, कटर रवईया अपनाना, तो far-right parties, making gains, तो making gains का मतलब है, यहाँ पे फाइदा उठाना है, एक तरीके से लाब प्राप्त करना, फाइदे में रहना, तो यह जो पार्टीव थी न, जो कि anti-immigrant थी, anti-minority थी, far-right parties थी, यह तमिल नाडू में महत्वपूर्ण इस्थान बना रही थी, making gains in crisis-ridden societies, crisis-ridden का मतलब है, crisis-ridden society का मतलब होता है, एक ऐसी society, जो की संकटों से गिरी हुई है, crisis-ridden का मतलब होता है, संकट में फसी हुई, कि New Zealand के जो विबिन समाज है, जो की संकट में फसे हुए है, उन संकट में फसे हुए समाजों में, इस प्रकार की राजनीती की जा रही थी, किस तरह की anti-immigrant की, anti-minority की, इस टाइब की जो राजनीती की जा रही थी, इस राजनीती को जो है, Miss Jacinda Ardern ने बदल के रख दिया, और socially liberal, economically inclusive, और politically democratic राजनीती को उन्होंने अपनाया, offering का मतलब है, प्रदान करते हुए, a new way of governance, offering a new way of governance है, कि भई, offering a new way of governance, कि भई, जो सरकार चलाने का, एक तरीके से आप कह सकते हैं, उन्होंने नया तरीका प्रस्तुत किया, offer का मतलब है, प्रदान करते हुए, a new way of governance, शाशन चलाने का, एक नया way, एक नया तरीका उन्होंने प्रदान किया, she represented herself, Ms. Jacinda Ardern ने अपने आपको प्रस्तुत किया, किस रूप में, as an empathetic co-citizen, empathetic का मतलब होता है, हमदर्द, co-citizen का मतलब है, कि मैं भी आपकी ही तरह नागरिकू, आपके साथ हूँ, co-citizen का मतलब है, कि Ms. Jacinda Ardern ने अपने नागरिकों को ये दिखाया, कि मैं भी आपकी तरह ही एक नागरिकू, और आपके साथ हूँ, आपकी हमदर्द हूँ, who happens to be running the governance, बस आप ये मानो, देखो इसका मतलब समझे ना ध्यान से, who happens to be running the government, उन्होंने जनता को ये दिखाया, कि मैं भी आपकी ही तरह एक नागरिकू, बस सायोग वश आप ये मानो, कि मैं जो है government चला रही हूँ, वरना मैं भी आपकी ही तरह एक नागरिकू, और आपकी हमदर्द हूँ है, who happens, happen का मतलब है just by chance हो जाना, who happens to be running the government, कि मैं सरकार चला रही हूँ, आप सरकार नहीं चला रहे, वरना मैं भी आपकी तरह ही एक नागरिक हूँ, इस तरह की बात उन्होंने लोगों को यकीन से दिलाई मतलब, यह यकीन उन्होंने लोगों को दिलाया है न, आगे देखते हैं, this approach was successfully tested, अब ये जो approach थी ना उनकी, Miss Jacinda Arden की ये जो approach थी, कौन सी approach की, मैं भी आपकी हमदर्द हूँ, एक नागरिक हूँ मैं भी आपकी ही तरह है, आपके साथ हूँ, तो ये जो दृष्टी कौन था, Miss Jacinda Arden का, was successfully tested, इस दृष्टी कौन का परिक्षन हुआ, कब हुआ इस दृष्टी कौन का परिक्षन, when a far right terrorist, इस दृष्टी का मतलब मैं आपको बता है, ता अतिवादी, जब एक अतिवादी आतंकी ने, जब एक कटर आतंक वादी ने, opened fire at two mosques, जब एक कटर आतंक वादी ने क्या किया, एक तरीके से firing कर दी, open fire का मतलब है firing कर दी, कहां पर, दो मस्जिदों पर है न, मॉस्क का मतलब होता है मस्जिद है न, कि न्यूजिलेंड में दो मस्जिदों पर, एक आतंक वादी द्वारा, एक कटर आतंक वादी द्वारा हमला किया गया है न, at two mosques in Christ Church, in March 2019, कि वही Christ Church नामक इस्थान पर, दो मस्जिदों में क्या किया गया, जो है एक आतंक वादी द्वारा जो है, फाइरिंग कर दी गई, हमला कर दिया गया आता है न, और उस फाइरिंग में जो है कितने, 51 लोगों को मारते हो, यह जो लिखावा न, killing 51, इसका मतलब है 51 लोगों को मारते होए, अब जब हम पूरी लाइन पढ़ेंगे न, तो इसका मतलब इस तरह से निकलेगा, कि जब एक कटर आतंक वादी द्वारा, दो मस्जिदों पर, मार्च 2019 में हमला किया गया, 21 आदमियों, 51 आदमियों को मारते होए, उस दोरान जो है, हमें Jacinda Ardern का टेस्ट देखने को मिला, मतलब Jacinda Ardern का क्या टेस्ट देखने को मिला, हमें यह देखने को मिला कि वो कितनी बढ़ी हमदर्द है, कितनी बढ़ी co-sitizen है, देखो क्या हुआ, शी इमेडियेटली रीच आउट तुदा का मतलब है पहुँचना, reached out to the country's Muslim minority कि न्यूजिलेंड देश के जो मुसलिम अल्प संक्यक है उन तक Miss Jacinda Ardern तुरंत पहुँची and backed और बैक्ट का मतलब होता है support करना, समर्थन करना, अब बिल और तुरंत उन्होंने एक बिल को समर्थन दिया है न्यूजिलेंड की जो एक तरीके से पार्लियमेंड थी न्यूजिलेंड की जो संसत थी उसमें एक बिल तुरंत पारित किया गया उस बिल को support किया गया Miss Jacinda Ardern के दोरा that band, उस बिल के तहत जो है band लगा दिया गया most assault style weapon assault का मतलब होता है हमला weapon का मतलब होता है हतियार कि ऐसे हतियार जो की बहुत ही खतरनाक हतियार है जो की हमलावर हतियार है assault style का मतलब होता है ऐसी style के हतियार जो की बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है जो की एक तरीके से आप कह सकते हो जो की हमलावर हतियार है उन हतियारों पर बेन लगाने को लेकर एक बिल पारित किया गया उस बिल को मिस जेसिन डार्डर ने जो है सपोर्ट किया तो ये बाते हैं हमें देखने को मिली कि हाँ भई वह वास्ता में कहती नहीं है करती भी है देखो ये जो बात है ना ये जो मार्स 2019 में घटना हुई थी है ना और ये लोग मारे गए थे तो उस दोरान मैंने देखा भी था ना BBC News मैंने देखी थी उस टाइम पर मैंने देखा था इनको पहली बार मैंने इस लेडी को देखा था और मुझे पसंद भी आई थी मुझे वास्ता में लगा था मैंने यार ये तो है वास्ता में दमदार लेडी है और ये वास्ता में पहुंची थी मुस्लिमों तक पहुची थी अपनी बात को नहोंने बहुत अच्छी तरीके से रखा था इस पीच भी दी थी उन्होंने इस टाइम पर हमदर्दी जता थे हुए तो कुल मिला के हर नेता दिखाता ही है जब इस तरह की कुछ घटना होती है कुछ कांड हो जाते हैं बड़े है तो इन्होंने भी दिखाएती लेकिन मुझे जो है अपील की थी जा उनकी हमदर्दी है c mh तो जिस दोरान यह हमला हुआ था उस दोरान यह तुरंत की तुरंत ही muslim minorities तक पहुची थी मुस्लिम अल्पसंग के लोगों तक पहुची थी इन्होंने अपनी हमदर्दी जताई थी इसके बाद में एक बिल पारित हुआ था उस बिल में ये जो बहुत ही खतरनाक हतियार है उन खतरनाक हतियारों को बैंड किया गया था और उस बिल को मिस जैसिंडा आल्डन ने पूरी तरीके से सपोर्ट किया था आगे देखते हैं She had also promised to alleviate alleviate का मतलव होता है कम करना Child Poverty कि भई जो बच्चों से संबने जो गरीब है Child Poverty का मतलब है कि जो गरीब बच्चे हैं जो बतलब एक तरीके से आप कह सकते हों कि जो गरीब बच्चे हैं भना यानि की बच्चों में जो गरीबी देखने को मिलती है हमें न्यूजिलेंड में उस चाइल्ड पॉवर्टी को दूर करने का वादा भी मिस जैसिंड आल्डन ने किया है और उन्होंने क्या प्रोमिस किया है फाइट का मतलब लड़ाई लडने का वादा इन्होंने किया है कि बहुत ही दमदार तरीके से हम जलवाई परिवर्तन के खिलाब भी लड़ेंगे चाइल्ड पॉवर्टी को हटाएंगे इंक्लूसिव पॉलिटिक्स समावेशी राजनिती एंड एहुमेन अप्रोच मानवी दृष्टी कौन है इनके पास और बड़ी ही यह जो है इनके अंदर मानवीता है मानवीता के साथ यह पेश आती है सब लोगों के साथ इसके साथ कुछ बाते हैं इनके साथ यह चीज और जोड़ लो आप विक डिसाइसिव एक्शन की तुरंत है ना डिसाइसिव एक्शन का मतब निर्णाय कदम उठाती है यह तूट टेकल का मतब है हैंडल करने के लिए क्राइसिस का मतब है संकट देखो क्राइसिस की विभिन संकट ज परिवर्तन से निपटने का वादा उन्होंने किया है इन सब भी बात होने हैं कि उनके अंदर human approach है, inclusive politics उनके पास है, child poverty को हटाने का, जलवाई परिवर्तन से निपटने का वादा उन्होंने किया है, इसके लावा उनकी सरकार में एक quick decision लेने की चमता है, जैसे ही वो हमला हुआ जो मस्जिदों पर हमला किया गया, उसके तुरंत अपने parliament में ये एक bill लेके आई, उस bill को तुरंत इन्होंने support किया, और बिलको तुरंत पारित करा है, तो ये कुछ बाते हैं जो दिखाती है, कि हाँ, ये एक मजबूत और दमदार नेता है, आगे देखते हैं, अब लेकिन emphatic, emphasis देने का मतलब क्या होता, जोर देना, कि ये जो जोरदार victory हमें देखने को मिली है, Miss Jacinda Ardern की, इसका मतलब ये भी है, also means great expectation, कि अब Miss Jacinda Ardern से और उनकी सरकार से उम्मीदे बहुत ज्यादा हैं, great expectation का मतलब है, अब उनसे उम्मीदे भी बढ़ गई हैं, the lockdowns have had a heavy economic cost, कि भई lockdowns have had, ये head जो है न यहाँ पर, verb की third form है, have और फिर ये head जो है, verb की third form है, have had a heavy economic cost, भई lockdown के चलते, जो है, बहुत ही भारी आर्थिक कीमत चुकानी पड़ी है, New Zealand को भी है, वो तो सारे विशु को ही चुकानी पड़ी है, लेकि New Zealand को भी चुकानी पड़ी लोकडाउन के चलते, lockdowns have had a heavy economic cost, कि भई lockdown के चलते, जो है, बहुत ही भारी आर्थिक कीमत चुकानी पड़ी है, क्या कीमत चुकानी पड़ी है, New Zealand को, contraction, contraction का मतला होता है, संकुचन, by 12.2% in April, June, कि भई New Zealand की जो अर्थ वेवस्ता है, उसमें 12 प्रतिशत का संकुचन हमें दे तो ये चुनोती Miss Jacinda Ardern के सामने है, one of the criticism she faced during the campaign, कि भई कई सारी आलोचना है, Miss Jacinda Ardern को जहलनी पड़ी, उनमें से एक आलोचना है, she faced का मतलब उन्होंने सामना किया, during the campaign, अभियान के दोरान, was that, वो ये थी, she did not have a recovery plan, कि भई ये जो एक तरीके से अर्थ वेवस्ता में, ये जाएगा, इसकी छती पूर्ती किस तरह से की जाएगी है, तो ये उनके पास कोई प्लान नहीं था, campaign का मतलब होता है, अभियान, कि जब Miss Jacinda Ardern ने अपना चुनावी अभियान किया, तो उस समय विपक्ष के द्वारा, उनसे ये सवाल पूचे गए, कि भई, New Zealand को जो भी लटक रही है, अभी भी बनी हुई है, तलवार, कोरोना वायरस पूरी तरीके से खत्म नहीं हो गया है, the COVID-19 threat का मतलब है खत्रा, कि COVID-19 का जो खत्रा है, इस तिल का मतलब है अभ भी लटक रहा है, इस तिल लार्ज, लूमिंग, इस तिल लूमिंग लार्ज, अभी एक बड़े इस तर पे COVID-19 का खत्रा बना हुआ है, COVID-19 अभी दुनिया से खत्म नहीं हो गया, तो इस COVID-19 का खत्रा भी बना हुआ है, तो देखो क्या-क्या उम्मीदे हैं उनसे, कि COVID-19 का खत्रा बना हुआ है, अर्थ व्यवस्ता को रिकवर करना है दुबारा से, ये कुछ ऐस जेसिंडा आरडन जो है, उनको करना होगा, विल है उटू का मतलब है करना होगा, क्या करना होगा, उन्हें साबित करना होगा, क्रिटिक्स का मतलब है आलोचक, कि मिस जेसिंडा आरडन के जो आलोचक हैं, उन आलोचकों को, मिस जेसिंडा आरडन को गलत साबित करना होगा है ना यानि कि आलो चको का मुँ बंद करना होगा critics wrong and live up to live up to का मतलब होता है जीना उम्मीद के मुताबिक जीना and live up to the expectations और जो उम्मीदें मिस जैसिंडा आर्डन से की गई है उन उम्मीदों के मुताबिक उन्हें जीना होगा उन उन उम्मीदों पर उन्हें खरा उतरना होगा लिव up to का मतलब है कि वह जो उम्मीद आफ से की गई है उस उन उम्मीदों पर आप खरा उत्रो ओफ दोज उन लोगों की उम्मीदें who supported her कि जिन लोगों ने मिस जैसिंडा आर्डन को internet support किया है उनकी कुछ उम्मीदें है उन उम्मीदों पर मिस जैसिंडा आर्डन को खरा उतरना होगा साथ ही साथ while उन्होंने क्या कहा के वे मैं rule कर रही हूं किन लियो ऑल झुजी लेंडर्स उन्होंने ये कहा कि मैं शाषन कर रही हूँ, ruling का मतब़े मैं शाषन कर रही हूँ, किनके लिए? सभी New Zealand के वासियों के लिए, ठीक है? तो इस बात का तो उन्हें ध्यान रखना ही रखना है, कि सारे New Zealand वासियों के लिए शाषन करते हुए, उन्हें जो है, उन लोगों का वि उतरना होगा